નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ. આજે અતિથિ કાર્યક્રમમાં ગંભીર અલગ અલગ વિષયો પર આપણે ચર્ચા કરી છે. કલાકારો સાથે પણ મળ્યા છે, પોલિટિશિયન સાથે મળ્યા છે, બ્યુરોક્રેટ્સને મળ્યા છે, સાયન્ટિસ્ટને મળ્યા છે, પરંતુ આજે એક એવું વ્યક્તિત્વ કે જે વ્યક્તિત્વ જ્યારે બોલે છે તેમના મોઢામાંથી શબ્દો નીકળે છે, વાક્યો નીકળે છે, કવિતાઓ નીકળે છે, ત્યારે બિલકુલ મનને પ્રફુલ્લિત કરી નાખે છે. યસ, આપણી સાથે હાજર છે અત્યારે હિન્દુસ્તાનના ખૂબ જ જાણીતા હાસ્ય કવિ સરલ સંપતજી. સરલ जी, आपका स्वागत है कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अब सरल जी कहूँ या संपत जी कहूँ, ये सरल सरल जितने दिखते हो उतने ही सरल ही है, या या सरल सरल सही में नाम है, या सरलता इतनी है आप में इसलिए सरल हो गया? क्या राज है इस सरल नाम के पीछे?
क्या है कि कवि और साहित्यकारों को एक निकनेम रखने की, जिसे उर्दू में तखल्लुस कहते हैं, उपनाम, वो एक परंपरा है।
ऐसे ही एक आदत होती है, बुरी आदत होती है।
परंपरा है।
हाँ, बुरी आदत होती है जी।
<laughs> हाँ, एक परंपरा है, क्योंकि अगर ओरिजिनल नाम रहेगा तो उस पर जाति, भाषा, संप्रदाय का बोध हो जाता है, जबकि कवि और साहित्यकार तो मानवतावादी होता है, तो वो इसलिए तखल्लुस उपनाम रखते हैं।
ओके ओके ओके। नहीं तो ये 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 उपनाम में यही होता है। नॉर्मली नाम होता है वो किसी का दिया हुआ होता है, फूफी देती है। ये एक ही कवि वाली कम्युनिटी है, लेखक वाली कम्युनिटी है जो अपना नाम खुद चूज करती है।
खैर, ये नाम मैंने खुद तो नहीं रखा, मेरे गुरु हैं, राजस्थानी के बहुत बड़े कवि हैं कल्याण सिंह राजावत, उन्होंने ये नाम रखा था मेरा।
हाँ हाँ, ओके ओके। तो सही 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 क्या रियल नेम जो बताया जाए?
मेरा रियल नेम है संपत सिंह शेखावत।
संपत सिंह शेखावत।
शेखावत। फिर उन्होंने जो है सरल रखा, तो संपत सिंह सरल रहा काफ़ी समय तक। फिर मैंने देखा सरल और सिंह का संगति नहीं बैठ रही है, जो सरल है तो सिंह क्यों है और सिंह है तो सरल हो ही नहीं सकता, तो मैंने फिर सिंह हटाना ही उचित समझा।
Okay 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 okay. Sampat ji, बात आती है क्रिएटिविटी की। कोई भी कवि हो, लेखक हो, क्रिएटिविटी से ही खुद वो एक मकाम तक पहुंचता है।
जी
ये क्रिएटिविटी कोई यूनिवर्सिटी में पढ़ाई भी नहीं जाती, ये होता है इनबिल्ट क्वालिटी होती है।
जी,
सरल जी, अगेन ये ये सवाल मैं ज़्यादातर ऐसे कवि लेखक इंडस्ट्रीज़ के साथ जुड़े हुए जो भी लोग हैं उनको मैं खास पूछता हूँ कि ये रिकग्नाइजेशन कब मिला, क्योंकि इतनी बड़ी जमात के अंदर और ये फील्ड ऐसा है, चाहे मानो या ना मानो स्वीकार करना पड़ेगा कि यहाँ पे सही तारीफ करने वाले बहुत कम होते हैं। तो पहली तारीफ कब हुई थी, सही तारीफ?
सही है। पहली तारीफ हुई मेरी, मैं जब शुरू शुरू में आया था तो तीसरे कवि सम्मेलन में मैं कलकत्ता गया था एक कार्यक्रम में, पहल वो तीसरा कार्यक्रम था मेरा जीवन का, उसमें मेरे काम को रेखांकित किया गया।
कहाँ पे था? कलकत्ता में।
कलकत्ता में था ये, चौदह अगस्त उन्नीस सौ अठासी, एट्टी एट की बात है।
ओ ओ ओ ओ ओके।
उसके बाद उस काम में हल्का सा रेखांकन हुआ। उसके मैं दो अक्टूबर यानी दो तीन महीने बाद एक ठहाका कवि सम्मेलन होता है बम्बई में, जो किसी ज़माने में रामरिख मनहर करते थे, हाँ, उन्होंने मुझे बुलाया था।
ओके।
उस कार्यक्रम के बाद में मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा।
नहीं नहीं, ये जो आपने 88 की बात बताई, 14 तारीख वाली, उस दिन कौन सी रचना थी, अगर आप बता पाए कि वो रचना जिसने एस्टाब्लिश कर दिया कि सरल जी जितने दिखते उतने सरल नहीं है, कुछ डेप्थ है अंदर।
वो वो मेरी कुछ वो मेरी राजस्थानी की कविताएं थी और वो कवि सम्मेलन मारवाड़ी समाज का था, तो काफ़ी पसंद किया गया। चूँकि बात पुर, पुरानी हो गई और वो चीज़ें मैंने पढ़ना भी बंद कर दी, तो मुझे तो वो याद भी नहीं, लेकिन कुछ साम समसामयिक विषयों को लेकर के और कोई राजस्थानी की रचना थी जिससे हल्का सा रेखांकित हुआ। उसके बाद जो ठहाका में मैं सुना गया वो रचना मुझे अभी भी उसका टाइटल याद है, वो रचना याद नहीं है। वो कलयुग की रामायण थी उसमें।
जी, थोड़े थोड़े एक दो लाइनें जरा।
हाँ हाँ, उसमें कलयुग की रामायण कोई करके कोई रचना थी, वो रचना तो मैं भूल रहा हूँ, लेकिन उससे मेरा काम रेखा।
अच्छा अच्छा, आपने बताया कि सांप्रत बात के ऊपर आपने उस वक्त अपनी कविता, अपनी रचनाएं दी थी। क्या कहना चाहेंगे कि ज़्यादातर, क्योंकि पब्लिक शो जो होता है वहाँ पे क्या लगता है आपको कि कैसी रचनाएं ज़्यादा स्वीकार्य बनती है, या तो उनको ज़्यादा एप्रिसिएशन मिलता है, क्लैपिंग्स ज़्यादा मिलते हैं?
वो जो तात्कालिक विषयों पर लिखी गई हैं, जिनको समकालीन हम बोलते हैं, जो ताज़ा ताज़ा घटनाक्रम हो, महीने दो महीने चार छः महीने का, उन पर अगर आपने कुछ कहा है या लिखा है, कुछ कमेंट्स किए हैं, तो उनको सर्वाधिक सराहना मिलती है। हालांकि वो ज़्यादा समय नहीं चलता क्योंकि वो थोड़े समय सुनी जाती हैं, तो उसके फ़ायदे और नुकसान दोनों हैं। समकालीन चीज़ों को छूने से, उन पर कहने से तालियां तो ज़्यादा बजती हैं, लेकिन वो फिर ज़्यादा समय नहीं चलती हैं, तो आपको अपडेट रहना पड़ता है। उसके लिए आपको टीवी बराबर देखना है, अखबार आपको बराबर पढ़ने हैं, साहित्य आपको बराबर छानना है, देश दुनिया का जो घटनाक्रम है उसके टच में आपको बराबर रहना है। तो ये बड़ा जोखिम भरा काम है।
जोखिम भरा काम है, लेकिन आप जो जोखिम उठाते हो उससे कई लोग ऐसे बिल्कुल मुस्कुराते हुए आपके कार्यक्रम खत्म होने के बाद बाहर निकलते हैं। बातें करेंगे, बातें करेंगे इसी जोखिम भरे काम की अच्छी खासी बात है एक छोटे से ब्रेक के बाद। દર્શક મિત્રો, સમય થયો છે વિરામનો. સંપતજી સાથેની ઘણી બધી વાતો, હાસ્ય સાથેની વાતો, વ્યંગ સાથેની વાતો એક નાનકડા વિરામ બાદ.
મમતાની મૂર્તિ એટલે માં. અપેક્ષા વગરનું અનુદાન કરે છે માં. તુકારા સહન કરે છે માં. ચોત્રીસ કરોડ દેવી દેવતાઓનો વાસ જેના પગમાં છે એ છે માં. માનું ઋણ શબ્દોથી ચૂકવવાનો એક પ્રયાસ. જુઓ કાર્યક્રમ માં, દર રવિવારે રાત્રે દસ ત્રીસ કલાકે.
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. સરલ સંપતજી આપણી સાથે છે. અ, સંપતજી, आपने बताया कि ऐसी रचनाओं पे हमें ध्यान केंद्रित करते हैं जो उसी वक्त हिट हो जाए, उसी वक्त का कोई एक इश्यू उठा लेते हैं आप, करंट इश्यू उठा लेते हैं और उस पर बहुत सारा लाफ्टर मिलता है, क्लैपिंग भी मिलती है।
हाँ,
लेकिन इसके साथ साथ, इसके साथ साथ आ, ऐसी मुगल आज़म या शोले जैसी एक दो पांच रचनाएं भी जो होती है, जो कहीं पे भी जाते हैं, कितना भी अच्छा दे दिया, पिज़्ज़ा खा लिया, बर्गर खा लिया, लेकिन कहेंगे कि यार खिचड़ी बाकी है जो ओरिजिनल अपनी हॉट फेवरेट है। ऐसी कौन सी कौन सी रचना है जो अभी तक बरसों से सुनते हैं तो भी लोगों को बहुत मजा आ जाता है, उसकी एक दो लाइन है।
ये जो रचना, मैं आपको एक निवेदन कर दूं कि वो सारी चीज़ें हैं, फिर धीरे धीरे तो हम हास्य कवियों की इमेज ऐसी हो जाती है कि कार्यक्रम में मुख्य अतिथि को आदरणीय कह दें तो भी लोग हंसने लगते।
<laughs>
लेकिन मैं गद्य सुनाता हूँ, कविताएं मैंने 20 साल तक सुनाई, पिछले 5-6 साल से।
जी।
गद्य में एक रचना मैंने लिखी थी, भारत और पाकिस्तान की जो अंतहीन और निरर्थक जो वार्तालाप होता है, जो बातचीत होती है जिसका कोई हल, हल नहीं निकलता
बातचीत, ये आपकी बहुत ही हॉट फेवरेट और जहां पे भी जाते ये डिमांड भी होता है कि संपत जी बातचीत अ, शुरू करिए।
होता है, बातचीत सुना, उससे उससे मेरी पहचान है।
उसका एक छोटा सा अ, नमूना पेश कीजिए जी प्लीज।
वो मैं देख करके पढ़ता हूँ, हाँ वो देख करके पढ़ता हूँ, तो उसका एक मैं आपको अंश सुना देता हूँ।
जी जी।
वैसे तो पाकिस्तान के लिए तो क्या कहना, जिस अभी तो परवेज अशरफ करके कोई नए प्रधानमंत्री <laughs> पाकिस्तान में तो जब से उसका निर्माण हुआ है तब से राजाशाही है।
और वो भी राजा है, मतलब कह सकते हैं कि अभी पाकिस्तान में राजाशाही आ गई है, राजा परवेज अशरफ। <laughs> बिल्कुल सही,
हाँ, वो चौंसठ साल में प्रजातंत्र नहीं चलाना आया। वहाँ तो जिस दिन व्यक्ति इस्लामाबाद में प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति पद की शपथ खाता है, दूसरे दिन सऊदी अरब में मकान ढूंढना शुरू कर देते हैं, जिसमें ज़मीन सऊदी अरब देता है, पैसा पाकिस्तान की जनता का लगता है और आर्किटेक्ट अमेरिका का होता है, जो ये बताता है कि इस मकान में खिड़की छोड़नी है, सुराग छोड़ना है या दोनों ही नहीं छोड़ने।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल। <laughs> ओके।
<laughs> हाँ, तो वो जो बातचीत है उस पर मैं आपको एक बंद सुना देता हूँ।
जी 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 प्लीज।
भारत पाकिस्तान ने जब कई दिनों तक बातचीत नहीं की तो अमेरिका ने भारत से बातचीत की।
हम्म
भारत ने अमेरिकी सलाह को आदेश मान पाकिस्तान से बातचीत की कि हमें बातचीत करनी चाहिए।
हम्म
पाकिस्तान को डाउट हुआ कि भारत ने हमसे बातचीत के विषय में बातचीत भी क्यों की।
हम्म
उसने भारत की बातचीत को लेकर तुरंत अमेरिका से बातचीत की।
हम्म।
साहब, भारत से क्या बातचीत करें, उससे तो जब भी बातचीत करो वह तो बातचीत के अलावा कुछ करता ही नहीं।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल सही।
हाँ, पाकिस्तान ने बातचीत का विषय पूछा। अब व्यंग पर ध्यान चाहूंगा आपका।
जी।
पाकिस्तान ने बातचीत का विषय पूछा, भारत ने कहा किसी भी फाइनल बातचीत तक पहुंचने के लिए जरूरी है कि हम लगातार बिना विषय की बातचीत करते हैं।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छा है।
तो इसी तरह से
तो ये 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 बातचीत बातचीत वाली बातचीत बहुत लंबी चल सकती है, लेकिन हमारे पास वक्त बहुत कम है और आपसे इस कम समय की बातचीत में बहुत सारा विषय की बातचीत करना चाहते हैं, इसलिए इस बातचीत के कविता को, आपका जो प्रेजेंटेशन है उस बातचीत को हम यहीं रोकेंगे, अल्प विराम करेंगे। દર્શક મિત્રો, આ એક બાતચીત હું ચોક્કસપણે કહું છું કે આ બાતચીતની રચના તમે જો આખી વાંચવી હોય તો ચોક્કસપણે એમની પોતાની વેબસાઇટ પર પણ છે અને બહુ જ ઇન્ટરેસ્ટિંગ છે, જેમાં ખરેખર તાદશ જે થતું હોય છે તેનું નિરૂપણ જે તેમણે કર્યું છે, it's really touching. વ્યંગ સાથે જે એક મેસેજ છે, व्यंग के साथ मैसेज की बात आती है।
वो बहुत ज़रूरी है।
कई कई बार होता है कि हम देखते हैं, मतलब मैं नाम नहीं देना चाहता किसी हास्य कवि का, लेकिन वो लगता है कि जैसे गुटखा की तरह होता है, खा लिया थूक दिया। लेकिन कई चीज़ ऐसी होती है, कई रचनाएं ऐसी होती है जो आयुर्वेदिक दवा की तरह होती है, एक चूर्ण की तरह होती है, खाते वक्त भी अच्छी लगती है और असर भी अच्छा करती है।
करती है।
मेरा सीधा सवाल संपत जी, इस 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 कम्युनिटी में, हास्य कवि की कम्युनिटी में सही मायने में देखा जाए तो स्केरसिटी है, बहुत कम लोग हैं, क्यों है? क्या आपकी यूनियन है, सिंडिकेट है, नए वालों को आने नहीं देते, या तो या तो या तो कि ऐसी रचना, ऐसी क्रिएटिव वाले, क्रिएटिविटी वाले बंदे बहुत कम हैं।
ऐसा है कि नहीं आने देने का तो मैं नहीं समझता कि ऐसा कोई कारण होगा, क्योंकि जिसमें प्रतिभा है उसको कोई रोक नहीं सकता। देर हो सकती है लेकिन उसको कोई रोक नहीं सकता।
हम्म, हम्म,
लेकिन जो नए लोग आ रहे हैं उनके साथ दो चीज़ें हैं।
जी,
एक तो वो जल्दी में बहुत है, उनका ध्यान जो है वो कविता से ज़्यादा कवि सम्मेलन पर है।
हम्म,
उनको अवसर चाहिए, खड़े होकर के हज़ारों लोग सुनने, मोटे लिफाफे मिल जाएं, ये इतना जल्दी नहीं होता है।
हम्म,
दूसरा, इसके लिए ज़िंदगी और किताबें पढ़नी पड़ती है।
ओह यस,
आपको जनमानस का ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छा होना चाहिए, समाज में क्या घटनाक्रम चल रहा है, और किताबें, अच्छा लिटरेचर पढ़ना। अब आजकल तो क्या बच्चे मोबाइल में उलझे हैं, इंटरनेट में उलझे हैं, कंप्यूटर पे सारे दिन बैठे रहते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं वो किताब और ज़िंदगी के पढ़े बिना आ नहीं सकता, और जो ये चीज़ें कर लेता है उसको कोई रोक नहीं सकता।
हाँ, शादी के वक्त मालूम ही था कि आप कवि हैं,
बिल्कुल मालूम था, लेकिन उन्होंने <laughs> उन्होंने मुझे सुन नहीं रखा था।
फिर भी रिस्क उठा लिया। <laughs> क्या क्या क्या, देखो ये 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 थोड़ी अंदरूनी बात पूछ रहा हूँ, क्योंकि हमारा ये शो अंतरंग वातो अतिथि मा, यानी अंदरूनी बातें इस कार्यक्रम में उस टाइटल के नाम से जाना जाता है।
सुन नहीं हाँ
दिल से पूछ रहा हूँ और सच्चे जवाब की अपेक्षा भी रखता हूँ, सरल जवाब की भी अपेक्षा रखता हूँ कि जितना दर्द होगा उसमें गुस्सा होगा उतना आप नहीं पेश करेंगे, सरलता से इस जवाब का।
जी हाँ,
भाभी जी रचनाएं सुनती है?
अब सुनती है जब से लिफाफे ले जा कर के देने लगा हूँ।
<laughs> ओके ओके, मतलब आ, लगा कि इसमें कुछ मिल रहा है तो चलो सुन लो।
ठीक है, वरना तो पहले तो माताजी पिताजी सबने विरोध किया, ये क्या यार स्टेज पे नाचने गाने वालों का काम कर लिया।
ओके
हालांकि नाचने गाने का काम नहीं है, लेकिन वहाँ तो स्टेज पर जो प्रस्तुतियाँ हैं उनको सब उसी रूप में लेते हैं।
जी जी।
लेकिन फिर धीरे धीरे पैसा आया तो घर में स्वीकारोक्ति बढ़ी, तो घर वालों को भी अच्छा लगता।
हम्म हम्म हम्म। परिवार के बारे में थोड़ा बताइए।
परिवार में हम पति पत्नी हैं, तीन हमारी बेटियां हैं, दो जुड़वा हैं, रिद्धि सिद्धि, एक छोटी है समृद्धि।
ओके, रिद्धि सिद्धि और समृद्धि।
पांच लोगों का परिवार है, बाकी भाई बहन सब एक ही जगह रहते हैं। और शादी के बाद जो पहला कवि सम्मेलन मैंने किया था, 91 में मेरी शादी हुई और 91 में ही मैं गुजरात हिंदी समाज के कार्यक्रम में अहमदाबाद अपनी पत्नी को लेकर आया था।
हाँ। ओके।
उसके बाद मैं शायद एक बार कहीं और ले गया आऊँगा, उसके अलावा मैं कभी कवि सम्मेलन में पत्नी को ले जाता नहीं।
<laughs> क्यों?
हाँ,
क्योंकि रिस्ट्रिक्शन आ जाता है क्या?
<laughs> रिस्ट्रिक्शन क्या, थोड़ा संकोच सा रहता है, बड़ा मैं दबाव असहज महसूस करता हूँ, सामने परिवार के लोग बैठे हों और तो मैं बड़ा असहज महसूस करता हूँ।
हाँ। हम्म
हालांकि मैं कभी हल्का बोलना या इस तरह का नहीं, लेकिन क्या हास्य की रिपीट वैल्यू नहीं होती। परिवार के लोग वही चीज़ें बैठ करके दस बार सुनेंगे तो मुझे खुद अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए नहीं ले जाता हूँ।
हम्म। ओके ओके। अब बातें तो कर ली हमने, आपसे सवाल भी पूछा रचनाकारक के बारे में, अब श्रोताओं के बारे में। क्वालिटीज, कई बार ऐसा भी अनुभव हुआ होगा कि अरे इतना सब डाल दिया, लेकिन क्या अरसिक जनता है या कुछ और सोच के आई थी और मैं और कुछ पेश कर रहा हूँ, ऐसा कोई अनुभव भी हुआ होगा जहाँ खुद को अपने आप पे, अपनी रचनाओं पे शर्म आए, अरे यार यही चीज़ मैंने वहाँ पे दी थी तो इतना सारा और यहाँ पे कम मिल रहा है, ऐसी कभी सिचुएशन आई क्या?
सिचुएशन ऐसी कई बार आती है, कई बार आती है ऐसी। क्या होता है, जहाँ पहली बार कवि सम्मेलन हो रहा है और अच्छे कवि सुने गए, वहाँ फिर उससे अच्छे ही सुने जाएंगे। लेकिन अगर किसी कवि सम्मेलन में हल्के कवि एक बार जाकर के सुना चुके होते हैं, फिर उस स्तर को स्तर वाला आदमी मेंटेन नहीं कर सकता, फिर तो और उसको नीचे उतारने वाला होगा, वही सुना जाएगा जो डबल मीनिंग है, हल्का बोल रहे हैं और अश्लील बोल रहे हैं और इस तरह का, तो वहाँ बड़ी दिक्कत आती है।
हम्म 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 हम्म।
एक बार अगर कोई हल्का बोल करके और इस तरह का हंसाया आता है लोगों को, फिर वहाँ अच्छा सुनने में उस मानसिकता तक आने में बड़ा समय लगता है। तो ऐसा कई बार होता है, जैसे नगर पालिकाओं में, पशु मेलों में कवि सम्मेलन होते हैं, वहाँ अच्छे नहीं सुने जाते।
हाँ, इसके लिए क्योंकि जब भी कोई चीज़ पेश की जाती है, जैसे कहा जाता है कि अगर शेरनी का दूध है तो दूध लेने के लिए वो पात्र भी उस लेवल का होना चाहिए, और वो कमी दिखती है क्योंकि अगर किसी के पास पैसा है, कोई एक ऑर्गेनाइजेशन है जो अपने आप को सूट बूट में रखने वाले लोग हैं, लेकिन अपने आप को प्रूव करना है कि हम कला रसिक है, इसलिए आप जैसे दिग्गज कवियों को बुला लेते, लेकिन सही में वो सुनने वालों की वो क्वालिटी नहीं होती।
बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी
तो ये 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 क्या क्या कवर के लिए, हाँ मैं मैं वही बोल रहा हूँ, मेरा मेरा सवाल यही है कि एक कवि जो इतना एस्टेब्लिश हो चुका है, मैं बिल्कुल सीधी बात कर रहा हूँ सरल संपत जी की, जो एस्टेब्लिश हो चुका है, क्या वो कवर के लिए कोई भी इनविटेशन दे वहां पे जाते हैं, या या सवाल पूछते हैं कि सुनने वाले श्रोता कैसे, क्या कभी ऐसे सवाल भी पूछे सरल संपत जी?
होता है। अब पूछने लगे जब से हम समर्थ हो गए।
हम्म
पहले जब आर्थिक स्थितियां अच्छी नहीं थी तो आता था कोई भी तो हाँ कर लेते थे, चलेंगे यार दो पैसे मिलेंगे, घर में बैठे हैं, कोई सुने नहीं नहीं सुने तो हाँ।
हम्म अपने को क्या कवर ले लिया।
लेकिन अब जब से थोड़ा अच्छा लिखना पढ़ना शुरू हुआ है और थोड़ी आर्थिक स्थिति ठीक हुई है तो फिर समझौते नहीं करते,
हम्म
उसमें चयन करते हैं हम कि यार वहाँ चलेंगे तो सुने भी नहीं जाएंगे, खाली पैसा ही उद्देश्य थोड़ी है, इस तरह से।
हम्म बात आती है क्रम की। मंच संचालन करता है, क्रम कौन बनाता है कि पहला कौन जाएगा दूसरा कौन जाएगा, क्योंकि इसमें भी इसमें भी क्योंकि जहां बुद्धिजीवी होते हैं वहां पे सबसे ज्यादा हर्ट होता है, या तो जीत भी रहती है।
हाँ होता है, होती है,
तो इसमें पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और अंत में, इसमें भी कई कवि ऐसे होंगे, अगर आप नाम देना चाहे बेटर है, क्योंकि अगेन बोल्ड प्रोग्राम है, कि कई कवि ऐसे कि जो कहते हैं कि मुझे पहला ही रखिए, या तो ब्रेक के बाद रखिए, या तो ब्रेक के पहले रखिए, या तो अंत में रखिए, ऐसी डिमांडें भी होती है। और क्या उसकी असर प्रेजेंटेशन के क्रम की असर क्या श्रोताओं पे पड़ती है क्या?
बिल्कुल पड़ती है। जैसे क्रिकेट में एक क्रम होता है बल्लेबाजी का, वैसे कवि सम्मेलन में भी होता है, लेकिन ऐसे मनमुटाव वाले क्षण बहुत कम आते हैं, क्योंकि अमूमन तो आयोजक जो कवि सम्मेलन करता है वो पहले से ही तय रखता है कि यार आपस में टीम वर्क होना चाहिए, वो लोग ही ऐसे आमंत्रित करेगा जो जिनके सबके आपस में उनके मन मिलता हो आपस में, तो फिर वो जो संचालक है वो उसी क्रम से बुलवाता है जिसका जहाँ काम होता है।
हम्म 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 मेल हो। हम्म लेकिन वो इफेक्ट तो करता है क्रम में।
करता है, करता है।
जब भी उस आपका क्रम कौन सा फेवरेट है?
मेरा चौथे पांचवें नंबर पे, और वैसे कोई स्थायी नहीं है।
तब तक माहौल बन गया हो, लोग अपने आप जगह बैठ गए हो।
हाँ, क्योंकि अच्छा सुनाने के लिए भी एक वातावरण बनाना पड़ता है।
जी
हाँ, एक मनस्थिति बनती है, उसके बाद में ही लोग अच्छा सुनने की मानसिकता में आते हैं।
जी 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 जी
हाँ, वरना शुरू में अगर आप किसी अच्छी क्वालिटी वाले आदमी को भी प्रस्तुत कर देंगे तो वो सुना नहीं पाएगा, उसको सुनेंगे नहीं लोग।
यहाँ रोकेंगे अगेन, एक वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। દર્શક મિત્રો, સમય થયો છે વિરામનો. વિરામ બાદ સંપતજી સાથેની વાતો.
મમતાની મૂર્તિ એટલે માં. અપેક્ષા વગરનું અનુદાન કરે છે માં. તુકારા સહન કરે છે માં. ચોત્રીસ કરોડ દેવી દેવતાઓનો વાસ જેના પગમાં છે એ છે માં. માનું ઋણ શબ્દોથી ચૂકવવાનો એક પ્રયાસ. જુઓ કાર્યક્રમ માં, દર રવિવારે રાત્રે દસ ત્રીસ કલાકે.
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. સંપતજી, व्यंग कवि जो भी होते हैं, खास करके उनके फेवरेट कैरेक्टर कौन से कौन से होते हैं?
जी। राजनीति
हम्म,
और सामाजिक विसंगतियां।
हम्म,
वैसे तो वो धर्म, दर्शन, अध्यात्म, कला, साहित्य, संस्कृति हर विषय पर लिखता है।
हम्म।
एक तो क्या है, व्यंग कभी भी गलती पर नहीं लिखा जाता है, पाखंड पर लिखा जाता है।
Oh, great.
जैसा है वैसा दिख नहीं रहा है, जैसा दिख रहा है वैसा है नहीं, जिसकी कथनी और करने में अंतर हो, व्यंग वहां लिखा जाता है। किसी ने मूर्खता का काम कर दिया, गलती कर दी, वहां व्यंग नहीं होता है।
हम्म, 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 हम्म।
तो राजनीति में हम देखते हैं कि नेता लोग जीवन कैसा जी रहे हैं, आदर्श कैसे बता रहे हैं, उनकी कथनी और करनी में।
राजनीति पे आपने एक अच्छी पुस्तिका भी लिखी है, अपनी जो रचना थी उसके बारे में,
हाँ, वो हिंद राजस्थानी में थी मेरी, Chaaki Dekh Chunav Ki.
उसका, उसका, उसका कोई एक छोटी सी, छोटी सी कोई बात आप बताइए।
उसमें चुनावों से लेकर के और करीब डेढ़ सौ छंद उसमें है। उसमें तो जैसे चुनावों के वक्त में नेता की क्या स्थिति होती है, उसका मैं राजस्थानी में सुना के फिर हिंदी अनुवाद कर देता हूँ कि के माड़ा दिन आएगा एक वोट के काज, एक वोट के कारण से कितने बुरे दिन आ गए, कितनी दयनीय स्थिति हो गई।
हम्म। जी, जी, जी।
एक के माड़ा दिन आएगा एक वोट के काज, भेष कबूतर को धरिया फिरे बेचारा बाज।
<laughs> ओके।
उन्होंने कबूतर का वेश धारण करके बाज को फिरना पड़ रहा है। देखो एक वोट के कारण से कितने बुरे दिन आ
जी, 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 जी।
गए। इस तरह
मतलब व्यंग, व्यंग के लिए बिल्कुल सेंटर में रहता है पॉलिटिशियन।
पॉलिटिशियन
अब ये बात मैं, मैं अगेन एक बात पूछना चाहूँगा और अपेक्षा करता हूँ कि बिल्कुल सही उसका जवाब मिले। पत्नियों पे जो व्यंग होता है, कहाँ तक उसको आज भी मानते हैं?
मनोरंजन के लिए तो ठीक है, लेकिन इस इन विषयों से बचना चाहिए। अगर उसमें कोई ऐसी बात हो या वातावरण बनाने के लिए आपने कोई हल्की फुल्की इस तरह की बात कह दी तो तो ठीक है, क्योंकि लोकरंजन भी कविता का एक पक्ष है। आप थोड़ा वातावरण बना देंगे तभी लोग आपको अच्छा सुनेंगे, लेकिन उसी विषय को तान देना और हाथ धोकर के पीछे पड़ जाना, मैं इससे सहमत
फाइन। लास्ट पार्ट है संपत जी, मैं एक एक नाम बोलता जाऊंगा और आप अपने हिसाब से व्यंग के लिए एक शब्द या तो एक लाइन है आप बोलते रहिए। अ, मनमोहन सिंह।
नहीं। प्रधानमंत्री होकर के भी लगते नहीं है, मुझे ऐसा लगता है सोनिया जी ने उनको प्राइम मिनिस्टर बना तो दिया और बता नहीं रखा है।
<laughs> ओके, अब सोनिया जी।
अब सोनिया जी तो क्या है कि पर्दे के पीछे रह करके सारा काम करती हैं, तो वो तो मास्टरमाइंड है, उनकी तो क्या कहें, उनके लिए तो क्या व्यक्त, वो किसी पोस्ट पे आकर के अगर कुछ काम करें और फिर वहाँ विसंगतियाँ देखें तो कुछ व्यंग किया जाए, कुछ बनाए।
कुछ करे तो कुछ बनाए।
हाँ हाँ हाँ।
ओके, ओके। नरेंद्र मोदी,
हाँ, नरेंद्र मोदी तो इस समय तो कोई व्यंग्य का विषय नहीं है कि देश में जितने मुख्यमंत्री हैं उनमें इनका काम अलग हट करके है। हम आते हैं, हमारे प्रशंसक हैं, सामने बैठ करके सुनते हैं।
लालू प्रसाद यादव,
लालू प्रसाद यादव तो इस समय जो राजनीतिक हैसियत है वो व्यंग के विषय ही नहीं रहे,
<laughs> ओके।
वो तो हारी हुई बाजी लड़ रहे हैं।
भारत की क्रिकेट टीम,
क्रिकेट टीम तो क्या है, बड़े अफसोस की बात है कि जिस देश में करोड़ों बीपीएल बसते हैं उसमें अरबों रुपए का आईपीएल खेला जाता है।
भारत देश,
इसकी कुरूपता में भी एक सौंदर्य है। मैंने तो कई देशों की यात्राएं की, लेकिन इस देश की कला, संस्कृति, अध्यात्म कोई जवाब नहीं है।
भारत का युवान,
बड़ी आशाएं हैं, अगर अवसर दो तो कुछ करेंगे, लेकिन बस ये थोड़ी जो शोशेबाजी है जिसमें सरकार ने उनको व्यस्त कर रखा है साजिश के तहत, ये क्रिकेट है, ये कथा प्रवचन है, ये सतही सीरियल आ रहे हैं आजकल के इस तरह के, इन सब से अगर बच जाए तो दृष्टि सीधी है।
राखी सावंत।
<laughs> ये गिरावट का समय राखी सावंत को देखने से लगता है। राम जानकी के स्वयंवर से चले थे, राखी सावंत के स्वयंवर तक आ गए। और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, जो स्वयंवर की तरह दिखती है उसने स्वयंवर किया।
<laughs> बिल्कुल। और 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 लास्ट में हिंदुस्तान में बढ़ते हुए वृद्धाश्रम।
ये एक समस्या तो है, लेकिन अभी पश्चिमी देशों में जैसा है वैसी आई नहीं। सरकार अगर थोड़ी सी जागरूक हो और लोगों में वैसी संवेदनाएं और चेतना अगर पैदा की जाए तो इस पर पार पाया जा सकता है, क्योंकि इस देश की संस्कृति हजारों साल पुरानी है, लोगों के संस्कार वैसे हैं नहीं बिखराव वाले।
Thank you very much Saral Sampat ji, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए।
बहुत बहुत आपने याद किया, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
દર્શક મિત્રો, આતી વાત સરળ સંપતજી સાથે. બિલકુલ કદાચ આ સ્ટુડિયોમાં આટલી બધી લાઇટ અને વન ટુ વનના કારણે એ પ્રયત્ન કર્યો એમણે પોતાની સરળતા સારી ભાષામાં બતાવવા, પણ જેટલા દેખાય એટલા સરળ નથી. ચોક્કસપણે તેમની કવિતાઓ જ્યારે પણ પ્રેઝન્ટ થતી હોય છે ત્યારે કદાચ એક ક્ષણ પણ મળતી નથી કે આપણે આપણા કાનને બંધ કરીએ, એક શબ્દ પણ ચૂકી જઈએ તો અફસોસ થતો હોય છે. અને બિલકુલ પોતાની અલગ અલગ રચનાઓથી લોકોને હસાવતા, બિલકુલ પ્રફુલ્લિત કરી દેતા સરળ સંપતજી સાથેની આ મુલાકાત. નેક્સ્ટ એપિસોડમાં ફરી મળીશું એક નવા અતિથિ સાથે, ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર. Thank you very much, thanks a lot.
धन्यवाद।